गर्मी का मौसम आते ही बच्चों की छुट्टियां शुरू हो जाती हैं छुट्टी शुरू होते ही बच्चे घर खाली बैट जाते हैं और परिशान होते हैं सासत परिवार वाले भी परिशान हो जाते हैं गर्मी इतनी भीशन है कि आदमी का घर से निकलना मुश्किल हो जा परिजन द्वारा बच्चों को डांस कारेशाला जोयन की गई डांस टीचर शबनम खान ने कहा कि परिजनों और बच्चों की परिशानी को देखते हुए निशूर का डांस शेविल का आयोजन किया है जिसमें लगबग 80-100 बच्चे प्रति दिन डांस सीखने आते हैं इससे बच्चे भी काफी खुश नजर आ रहे हैं और परिजन भी साथी यह भी कहा कि बच्चों को डांस क्लास के जरीए इस बात की जानकारी भी होती है कि बैले डांस, कथक, सहित, अन्य प्रकार के डांस होते हैं वहीं अलग-अलग स्कूल के बच्चे डांस सीखने आते हैं तो उनमें दोस्ती भी होती है साथी सुभे से आये सभी बच्चे एक साथ खाना खाते हों मिल जूल कर रहते हैं जैसे कि आप सभी जानते हैं कि बच्चों की गर्मी की छुटिया नगी है और बच्चे काफी जादा अपने पेरिंस को परिशान कर रहे हैं तो मुझे लगा कि क्यों ना बच्चों को मैं कुछ ऐसा सिखा हूं जिससे बच्चे वीजी भी रहें और एक कुछ नया को सीख पाएं तो मैंने मैंने मेगनेटो मॉल में एक वरक्शॉप लगाया है जिसमें मैं 80-100 बच्चों को अलग-अलग स्टाइल की डान्स पॉर्म सिखा रही हूं जिसमें मैंने बैली, कंटेंपरी, हिप-पॉप, अर्बन हिप-पॉप, वेस्टेन, बॉलिवोग यह सारा कुछ हम बच्चों को सिखा रहे हैं जिससे बच्चों को यह ग्यान को जाए कि किस डान्स फॉर्म को क्या बोलते हैं, उसको कैसे किया जाता है सारे जो बच्चे हैं, हमारे पास लगबग 100 बच्चे हैं, वो सारे बच्चे बहुत ज़दा इंज्जोई कर रहे हैं और पेरिंस भी उस वज़े से तोड़े रिलीफ हैं, और पेरिंस भी हमको बहुत ज़दा कॉपरेट कर रहे हैं, इस वाक्षोप को आगे बढ़ाने के लिए डान्स क्लास से बच्चों में एनर्जी लेवल तो बढ़ता ही है, साथ ही एक्सराइज भी हो जाती है, जिससे शरीर में लचक आती है, और बच्चों को डान्स के सासत मस्ती भी हो जाती है देश टीवी के लिए रिच्चा सहाई की रिपोर्ट